साथियों, आप सभी को बहुत बहुत प्रेम। साथियों, मेरे जितने भी वीडियो होते हैं, मैं जो भी वीडियो बनाता हूँ वो इसलिए बनाता हूँ कि उससे आपको कुछ जानकारी मिल पाए और आप अपना आध्यात्मिक विकास कर पाएँ। और ये आध्यात्म एक साइंस है, विज्ञान है। <coughs> तो विज्ञान हमेशा उबाऊ होता है। जब हम विज्ञान पढ़ते हैं, साइंस पढ़ते हैं, मैथ पढ़ते हैं, तो ये विषय काफ़ी उबाऊ और बोर करने वाले होते हैं। तो अधिकांश लोग स्क्रिप्ट कर करके देखते हैं और उन्हें समझ में कुछ नहीं आता। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि वीडियो स्किप करके ना देखें। ये एक साइंस है, जब तक इसे आप नहीं समझेंगे, पूरी तरह से नहीं सुनेंगे, पूरी तरह से नहीं समझेंगे, तब तक आपका सुनना बिल्कुल व्यर्थ है। तो यहाँ पर मैं कुछ दो चार बातें आपको बताना चाहूँगा कि आप सभी भी जानते होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको रिमेंबर और कराऊंगा कि तकनीक क्या होती है, तकनीक का महत्व क्या होता है। मैं एक हलवाई फैमिली से आता हूँ। हमारी मिठाई की दुकान हुआ करती थी फादर की, बड़े-बड़े कारीगर काम करते थे। आज मैं भी जो है बेकरी, बेकरी चला रहा हूँ, बेकरी का आउटलेट है, मैन्युफैक्चरिंग है, बड़े-बड़े शेफ़ काम करते हैं। तो उन सारे शेफ़ों का और उन सारे कारीगर्स का सभी का एक कहना था, कारीगरी कुछ भी नहीं है। किसी भी कार्य को करने में, कारीगर डिश को बनाने में कारीगरी कहीं भी कुछ नहीं है। कारीगरी मात्र आग पानी का खेल है, टेम्परेचर का खेल है कि कब हमें कितने पानी का यूज करना है, कब करना है, शुरू में करना है या लास्ट में पानी ऐड करना है, या बीच में पानी ऐड करना है, या थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है, कितने टेम्परेचर पर करना है। तो टेम्परेचर पे बहुत कुछ डिपेंड करता है। हमारी माता बहनें रसोई बनाती हैं, आपने देखा होगा वही मसाले होते हैं, सेम मसाले होते हैं। एक घर में महिला जो है बहुत अच्छा भोजन बनाती, उसके हाथ का बहुत भोजन बहुत अच्छा बनता है, लेकिन अन्य महिलाओं के हाथ के भोजन में वो बात नहीं होती जो किसी एक महिला के भोजन में होती है। जबकि रसोई में मसाले सब कुछ, इंग्रेडिएंट्स सब कुछ वही हैं, फिर ऐसा क्या हो जाता है? तो साथियों, जैसा कि बताया कि सब कुछ आग पानी का खेल है, तो मैं आपको टेक्निक बता सकता हूँ, अनुभव आपके अपने होंगे, आप अपने अनुभवों से सीखेंगे। अभ्यास ही अनुभव सिखाते हैं। आप अभ्यास करेंगे तो अनुभव आपके अंदर आएंगे और आप आध्यात्म की गहराइयों तक पहुंचने लगेंगे। अनुभव जो है बताकर नहीं सिखाए जा सकते, अभ्यास बताए जा सकते हैं। तो मैं आपको अभ्यास बता सकता हूं, और अभ्यासों में अगर आपने स्क्रिप्ट किया, बीच बीच में से देखा, तो बहुत कुछ छूट जाएगा। तो आज के आज का वीडियो शुरू करते हैं। ये प्रजलीन कौर हैं, इनका प्रश्न है, बाबा जी बुल्ले शाह ने रब नू नचदे पाया कि असी भी नच के रब नू पा सकते हैं, ओसो भी नचदे हैं, कि सूफी सॉन्ग सुन के रब की इबादत हो सकती है? तो प्रजलीन कौर, बिल्कुल हो सकती है। आप जो है ध्यान की थोड़ी बारीकी को, मेडिटेशन मेडिटेशन आखिर क्या है, इस चीज को आप समझ लें तो सभी कुछ हो सकता है और बहुत तरीके हो सकते हैं। विज्ञान भैरव में 112 ध्यान की विधियां बताई गई हैं और अनेक संतों ने, जितने भी संत हुए, अपनी अपनी तकनीक भी विकसित की है, अपने अपने तरीके विकसित किए उन्होंने। और ध्यान की कोई भी विधि हो सकती है, ध्यान किसी भी विधि से हो सकता है। भगवान के दर्शन, ईश्वर के दर्शन किसी भी विधि के द्वारा पाए जा सकते हैं। यहां पर थोड़ा यह समझ लेना है कि आप ध्यान करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, भजन करते हैं, नाम जाप करते हैं, या किसी भी तरह की इस तरह की तकनीक जिससे कि ईश्वर को प्राप्त किया जा सके, आप वो कुछ करते हैं। तो सबसे पहले आप ये समझिए कि एक बच्चा स्कूल में कितने टाइम रहता है? छह घंटे। एक बच्चा स्कूल में छह घंटे रहता है और बाकी अट्ठारह घंटे अपने परिवार में, अपनी फैमिली के साथ, अपने फ्रेंड सर्कल सर्कल के साथ बिताता है। तो आप स्वयं विचार करिए कि उस बच्चे के अंदर संस्कार स्कूल से आएंगे या घर से आएंगे या फ्रेंड सर्कल से आएंगे।
मैं अच्छे अच्छे बॉडी बिल्डर से मिला हूँ, मैं जिम वगैरह भी जाने का मेरा कर रहा शौक, तो बहुत बड़े बड़े बॉडी बिल्डर से मिला। तो हर बॉडी बिल्डर का कहना यही होता है कि बॉडी जिम में नहीं बनती, जो बॉडी बनती है, बॉडी बिल्डिंग होती है, वो जिम के अंदर नहीं होती, जिम के बाहर होती है। जिम में तो सिर्फ शेप दी जाती है। तो वही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप जो भी मेडिटेशन करते हैं, जो भी ध्यान करते हैं, जो भी भजन करते हैं, उससे ज़्यादा आवश्यक है आप बाकी समय में क्या करते हैं। तो बाकी समय में आप जितने अच्छे विचार रखेंगे, जितना अच्छे पॉजिटिव रहेंगे, सभी के प्रति, सभी के प्रति अच्छे भाव रखेंगे, तो उतना ही आप ईश्वर को आसानी से पा सकते हैं। यहां पर पा लेना, यह ईश्वर के, ईश्वर ने किसी को दर्शन दिए, यह बात भी बिल्कुल गलत है। ईश्वर ने आज तक कभी किसी को दर्शन नहीं दिए। कितने ही बड़े से बड़े संत हुए, किसी को ईश्वर ने दर्शन नहीं दिए। जिसने ईश्वर के दर्शन किए, स्वयं किए, ईश्वर ने किसी को दर्शन नहीं दिए। क्योंकि अगर हमारे पास सबसे ज्यादा कोई निकट है, हमारे सबसे ज्यादा अधिक निकट है, जो भी सबसे ज्यादा अधिक निकट है वो ईश्वर है। ईश्वर से अधिक निकट हमारे कुछ भी नहीं है। और समस्या, प्रॉब्लम कहाँ क्रिएट होती है? जो हमारे सबसे ज्यादा नजदीक होता है उसी को हम नहीं देख पाते हैं। क्या आप कभी अपना चेहरा देख पाते हैं बिना आईने की मदद के? आपको अपना चेहरा देखने के लिए भी मिरर की आवश्यकता होती है। आप अपना चेहरा स्वयं नहीं देख सकते हैं। और आपके स्वयं के शरीर से भी निकट ईश्वर है। ईश्वर प्रत्यक्ष हैं, देख नहीं पाते, वो हमारी समस्या है। क्योंकि हमारे अंदर जो विचारों का अंबार है, निरंतर विचार चल रहे हैं, वो विचारों का अंधकार उस परम तत्व को हमें देखने नहीं देता। तो जब तक ये विचारों का संस्कार और ये विचारों के संस्कार थम जाते हैं मेडिटेशन के समय या कुछ ऐसी, जबकि आप पूरे दिन पॉजिटिव रहते हैं, सारा जीवन अच्छा बिताते हैं अपना और पॉजिटिव भाव से रहते हैं, तो आपका एक बहुत अच्छा एक बेस बनता है। और जब आप भजन करते हैं, मेडिटेशन करते हैं, नृत्य करते हैं, तो इतना तल्लीन हो जाते हैं कि कोई क्षण आता है जब आपको ईश्वर दिख जाते हैं। ईश्वर आपको दर्शन नहीं देते, आप ईश्वर को देख लेते हैं। ईश्वर तो हर समय प्रत्यक्ष है, सभी के सामने प्रत्यक्ष है, ईश्वर कहीं छुपा हुआ नहीं है। देख नहीं पाते, वो हमारी अपनी स्वयं की कमी है जो हमारे अंदर विचार निरंतर बन रहे हैं। तो जैसा प्रजलिन कौर का प्रश्न है, ईश्वर को नच के पाया जा सकता है, क्या सूफी सॉन्ग से इबादत हो सकती है? तो मैं यहाँ बताना चाहूँगा, तो कुछ थोड़े से उदाहरण देना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी ने देखा होगा कि भगवान शिव की नटराज की प्रतिमा, तो नटराज एक ध्यान है, ध्यान की एक विधि है जिसमें कि आपको एक संदेश दिया जा रहा, उस प्रतिमा के द्वारा, भगवान शिव की नटराज की प्रतिमा के द्वारा एक संदेश दिया जा रहा है कि नृत्य के द्वारा भी ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। और ऐसा कईयों ने किया, राधा ने पाया, और भी अनगिनत ऐसे हैं जो कि, और बहुत सारे ऐसे कारण कि आप उनमें तल्लीन इस तरह हो जाएं कि आपके विचार ठहर जाएं। जिस क्षण आपके विचार ठहर जाते हैं उस क्षण आप ईश्वर को देख पाते हैं। बस विचारों का रुक जाना, जो निरंतर विचार चल रहे हैं, एक के पीछे एक निरंतर चल ही रहे हैं, तो वो विचार जो निरंतर एक, एक के पीछे एक चल रहे हैं, वो एक पर्दा बने हुए हैं। जब तक वो पर्दा नहीं हटेगा तब तक आप ईश्वर के दर्शन नहीं कर सकते। और उसके लिए माध्यम कुछ हो सकते हैं, जैसे कि नृत्य, नृत्य में आप इतना डूब जाएं कि दर्शन हो जाए आपको भगवान के। एक संत की कथा आपने सुनी होगी, अवश्य सुनी होगी। तो एक संत थे, उनके पास दो रोटी थी। अभी वो भोजन करने वाले थे, दो रोटी अलग रखी थी उनकी प्लेट में या किसी बर्तन में। तभी एक कुत्ता आया और एक रोटी उसमें से लेके भागा। तो संत जी हर समय ईश्वर में मय रहते थे और हर समय ईश्वर के भजन में रहते थे, और उनको इतना भाव आया, जब कुत्ता एक रोटी लेके भागा तो उनका इतना भाव जागृत हुआ कि दूसरी रोटी लेकर उस कुत्ते के पीछे भागे, और इतना अधिक तो यहाँ समझ लेना चाहिए, जब हमारे भाव इतने गहरे हो जाते हैं तो विचार ठहर जाते हैं। तो ऐसा ही उन संत जी के साथ हुआ और जब वो बहुत गहरे भाव उनके अंदर पैदा हुए और वो रोटी लेकर कुत्ते के पीछे भागे कि एक रोटी से आपका क्या हो जाएगा, ये प्रभु उन्हें भगवान मान रहे हैं, वो सभी पशु पक्षियों में भगवान मानते थे, लेकिन मानते मानते जो भाव इतना उनका गहरा हो गया कि एक कुत्ते के पीछे दूसरी रोटी लेके भाग रहे हैं, एक रोटी से आपका क्या हो जाएगा, दूसरी रोटी भी आप खा लीजिए, आगे कुत्ता पीछे संत। तो भाव इतने गहरे हो गए कि उस कुत्ते के अंदर ही भगवान प्रत्यक्ष उसे दर्शन हो गए उन संत को। तो ये कथा आप सभी ने सुनी होगी। यहाँ समझ लेने की बात है, कहानी में आपने ये सुना होगा कि भगवान ने दर्शन दे दिए, मैंने कहा है कि जो है उन्होंने दर्शन पा लिए। तो दोनों बातों में अंतर है, क्योंकि भगवान तो हर समय प्रत्यक्ष है, बस आपके देख लेने की देर है। और दूसरा मैं बात करूंगा चौरासी सिद्धों का, आप लोग कितना जानते हैं चौरासी सिद्ध नौ नाथ के बारे में। तो पांचवी शताब्दी में, सौवीं शताब्दी में ये ब्रजयान वज्रयान की शुरुआत थोड़ी थोड़ी हुई और दसवीं शताब्दी तक आते हुए वज्रयान बहुत पीक पर था। तो वज्रयान में से ही नौ नाथ निकले। तो वज्रयान एक शाखा का नाम था जो कि वज्रयान की पद्धति से ईश्वर को प्राप्ति का, ईश्वर तत्व को पाने का, ध्यान साधना का एक बहुत बड़ी पद्धति थी वज्रयान, जिसके कि चौरासी सिद्ध हुए और उन सारे सिद्धों के नाम नाम के आगे पा लगा होता था, जैसे सरहपा या मिलेरेपा, तिलोपा, शलीपा। तो यहां पर समझ लीजिए चौरासी सारे सिद्धों के नाम के आगे जो पा लिखा है, कहीं भी आप जब इस तरह का नाम देखें जिसमें इस तरह का नाम हो मिलेरेपा, तो वो चौरासी सिद्धों में से आते हैं। मिलेरेपा का नाम लिया, ये चौरासी सिद्ध में नहीं आते, लेकिन उसी परंपरा से हैं ये मिलेरेपा। तो चौरासी सिद्धों में आपने नाम, जो उनका नाम है, जो मूल नाम बता रहा हूं मैं आपको, जो वज्रयान के उनके शाखा के अनुसार जो नाम है, सामान्य नाम उनके विपरीत थे और सभी बहुत बहुत बड़े संत हुए, बहुत बड़े बड़े सिद्ध योगी हुए। जैसे कि मीनपा।
एक मीनपा थे, और मीनपा के नाम से आप नहीं समझ पाएंगे मैं किसकी बात कर रहा हूं, क्योंकि चौरासी सिद्धों के जब आप नाम पढ़ेंगे तो जब मीनपा का नाम पढ़ेंगे सारे नाम आपको समझ में नहीं आएंगे, लेकिन कुछ नाम मैं आपको बताता हूं। जैसे मीनपा नाम है मच्छिंद्रनाथ का, गुरु मच्छिंद्रनाथ का नाम काफी लोगों ने सुना होगा। और दूसरा नाम आता है गोरक्षपा। गोरक्षपा के नाम से भी आप नहीं समझ पाएंगे, जिनका कि असली नाम गोरखनाथ, जो कि गोरखनाथ के नाम से आप सभी जानते होंगे, बाबा गोरखनाथ का नाम आता है। तो इसी तरह चौरासी सिद्ध जो हुए वो सभी बहुत, चौरासी सिद्धों की लिस्ट में जो नाम आए, ये शाखा बहुत बड़ी शाखा थी। जो चौरासी नाम सिद्धों के आए वो बहुत ऊंचे स्तर के, जैसे जिन नाम बताया मैंने मच्छिंद्रनाथ और गोरखनाथ, या इनके नाम के साथ नाथ लगा हुआ उसका भी मैं बताऊंगा। तो इस तरह से चौरासी सिद्ध हैं। और नौनाथ, नौ नौ नाथों में गोरखनाथ जी ने के ने जो है, जो उनकी परंपरा चली आ रही थी वज्रयान की साधना पद्धति की, वो एक तांत्रिक तांत्रिक साधना थी, तंत्र की कौल साधनाएं थी, जिसमें आप भैरव और भैरवी का और ये हमारी सेक्स को तो मतलब सेक्स पावर का, इन सब चीजों का यूज उन साधनाओं में किया जाता था, वज्रयान की साधनाओं में। तो ये साधनाएं बहुत खतरनाक हैं, इसमें बड़े-बड़े साधक भी भटक जाते हैं। यही हुआ था मच्छिंद्रनाथ जी के साथ, गोरखनाथ जी के गुरु मच्छिंद्रनाथ जी के साथ भी यही हुआ था। तो एक रानी जो तांत्रिका थी, मैं पूरी कहानी नहीं सुना रहा, शॉर्ट में सुना रहा हूं। तो एक रानी थी राज, राज्य की, जो कि तंत्र की बहुत बड़ी ज्ञाता थी। तो मच्छिंद्रनाथ उनसे मिलती हैं, तो वो उनकी भैरवी बनती हैं, तो साधना करती हैं और साधना में वो भटक जाते हैं और फिर अपना घर बसा लेते हैं, शादी कर लेते हैं, बच्चे बच्चे हो जाते हैं। अब गोरखनाथ ढूंढ रहे हैं कि जो मच्छिंद्रनाथ कहाँ है, गुरुदेव कहाँ है, गुरुदेव का तो पता ही नहीं चल रहा। तो ढूंढते ढूंढते पता चला उन्हें कि फला राज्य में उनके गुरु हैं। अब वो सीधे डायरेक्ट दरबार में जाके गुरु से संबोधित करें या उन्हें याद दिलाने की कोशिश करें कुछ, तो बात कुछ बिगड़ सकती थी। तो उन्होंने मतलब गाते हुए घूमना शुरू किया पूरे उनके आसपास, महल के आसपास, जाग मछंदर गोरख आया, जाग मछंदर गोरख आया। तो चिमटा बजा रहे हैं और गा रहे हैं कि जाग मछंदर गोरख आया। तो मच्छिंद्र नाथ ने गोरखनाथ की आवाज़ पहचानी, उन्हें याद आया ये तो गोरखनाथ की आवाज़ है। तो उन्होंने गोरखनाथ को अंदर बुलाया और पूछा तुम यहाँ की ये वगैरह। तो फिर उन्होंने हमारे पास यहीं रहो। तो जब गोरखनाथ उनके पास रहने लगे, कुछ दिन रहते रहते अब गोरखनाथ को अपने गुरु को सही दिशा में लाना था, क्योंकि वो स्त्री प्रेम में पड़ के और घर गृहस्थी के चक्कर में, फैमिली के चक्कर में पड़ गए थे। अब गुरु को निकालना था बाहर, तो वो लगे हुए थे। तो एक दिन मच्छिंद्रनाथ ने अपने दोनों बच्चों को गोरखनाथ जी को सौंपते हुए कहा, इन्हें नदी पे ले जाओ, गंदे हो रहे हैं, साफ सुथरा करके लेके आओ उन्हें। उन्होंने कहा ठीक है गुरु जी, मैं अभी गुरुदेव अभी आपकी आज्ञा का पालन करता हूँ। अब गोरखनाथ गए, काफी टाइम हो गया, गोरखनाथ नहीं लेके बच्चों को लेके लौटे। जब काफी टाइम हो गया, मच्छिंद्रनाथ परेशान हो गए कि अभी तक गोरखनाथ कैसे नहीं आए। तो वो उन्हें देखने गए, तो नदी के पास गोरखनाथ बैठे हुए थे। मच्छिंद्रनाथ पहुंचे, उन्होंने कहा बच्चे कहाँ हैं? तो गोरखनाथ बोले महाराज बच्चे सूख रहे हैं। सूख रहे हैं? हाँ वो देखो पेड़ पे। तो पेड़ पे उन्होंने हाथ अलग, पैर अलग, हाथ अलग, सब कुछ अलग अलग करके जो टांगे हुए बच्चों के। अब मच्छिंद्रनाथ को तो बहुत जोर का झटका लग गया, बिल्कुल बेहोश होते होते बचे। ये गोरख तूने ये क्या किया? मगर गुरुदेव आपने कहा था कि साफ सुथरा करके ले आओ, तो मैंने साफ सुथरा सुथरा करके एकदम सुखाने डाल दिए, सूख जाएंगे तो ले आऊंगा, ले आता। भाई गोरख तूने तो बर्बाद कर दिया। मच्छिंद्रनाथ बोले अब क्या करूं मैं, कैसे करूं? अरे गुरुदेव आप भूल गए, आप ये सब विद्या जानते हैं, आप जीवित कर सकते हैं इन्हें। मच्छिंद्रनाथ को याद आया, हाँ मैं जीवित कर सकता हूं। तो उन्होंने ठीक है, अरे फिर तो कोई बात ही नहीं है। तो उन्होंने अपने मंत्र वंत्र जो भी कुछ कर सकते थे किया, लेकिन हुआ कुछ नहीं। उनकी सारी शक्ति खत्म हो चुकी थी, क्षीण हो चुकी थी। अब मच्छिंद्रनाथ को एकदम ये क्या हुआ? तो अब गोरख भाई तुम कुछ करो। तो गोरखनाथ ने कहा ठीक है गुरुदेव मैं करता हूं। तो गोरखनाथ ने जो है अपनी शक्ति से उन बच्चों को जीवित कर दिया। अब मच्छिंद्रनाथ की आंखें खुल चुकी थी। अब उन्होंने उन बच्चों को महल भिजवाया, दास को बुलाकर, और वहीं से गोरखनाथ के साथ मच्छिंद्रनाथ चले। तो वहां से जो वज्रयान संप्रदाय की ये भैरव और भैरवी वाली पद्धति थी, गोरखनाथ जी ने वहां से बदल दी। अब गोरखनाथ जी ने उस चीज को बिना स्त्री के साधना वाली पद्धति विकसित की और उनके गुरुदेव ने भी उस चीज को स्वीकार किया। तो नौ नाथों में मच्छिंद्रनाथ का भी नाम आता है, गोरखनाथ जी का नाम आता है, चरपटनाथ जी का भी, इस तरह नौ नाम हैं नौ नाथ में, जो कि बहुत बड़े सिद्ध संत हुए। हालांकि नाथ संप्रदाय बहुत बड़ा है और आज भी हमारे मुख्यमंत्री, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ नाथ संप्रदाय से जुड़े हुए हैं। तो ये तो चौरासी सिद्धों के बारे में बताया। अब मैं मेन बता, बताने जा रहा हूं कि जैसे प्रजलीन कौर ने पूछा कि क्या नाचते नाचते भी ईश्वर को पाया जा सकता है, तो यहां इतनी मैंने चौरासी सिद्धों के बारे में जो बात बताई, मेन बात यहां पर अब मैं मेन पॉइंट पर अब आया हूं। मैं सुनाना चाह रहा था तिलोपाद की कहानी, तिलोपाद, क्योंकि जितने भी चौरासी सिद्ध हैं उनके नाम के साथ पा लगता है और पा संस्कृत का शब्द है, शुद्ध शब्द है पाद। तो जितने भी नाम है आप उनके साथ पाद लगाकर बोलेंगे वो नाम शुद्ध होंगे। तो जैसे कि तिलोपा, तिलोपाद, ऐसे ही उनके गुरु थे शलीपा, शलीपाद। तो तिलोपाद एक सामान्य व्यक्ति थे और उनके अंदर वैराग्य पैदा हो गया, वैराग्य उत्पन्न हो गया। उन्होंने कहा कि आध्यात्म की ओर जाना है, अब ईश्वर को पाना है। तो एक अच्छे गुरु की तलाश में ज्यादा दूर उन्होंने जाना नहीं पड़ा, पास में ही गुरुदेव उनके शलीपाद का आश्रम था। बहुत उच्च कोटि के संत, सिद्ध संत, उनके आश्रम में हजारों की संख्या में शिष्य उनके। तो उन्होंने तिल्लोपाद ने, उनका नाम पहले कुछ और था, ये बाद में तिल्लोपाद हुआ। तो जाके शलीपाद जी से निवेदन किया, गुरुदेव मुझे जो है आध्यात्म की शिक्षा दीजिए। तो गुरुदेव बोले, शलीपाद बोले, देखो मैं आपकी आध्यात्मिक शिक्षा दूंगा, आप आश्रम में रहो, जब तक मैं आपको बुलाऊंगा नहीं आप मेरे पास आएंगे नहीं, जिस दिन मैं बुलाऊंगा उसी दिन आप आएंगे। तो तिलोपाद बोले ठीक है गुरुदेव, बाकी आप आश्रम के जो है व्यवस्थापकों से समझ लो तुम्हें क्या करना है। तो व्यवस्थापकों ने उन्हें तिल कूटने का काम सौंप दिया, क्योंकि तिब्बत में ठंडा देश है, ठंडा ठंडी जगह है तिब्बत, तो तिलों का ज्यादा उपयोग खाने में होता है। तो हजारों शिष्यों के लिए तिल कूटना, सारा सारा दिन तिल कूट रहे हैं, सारा सारा दिन तिल कूट रहे हैं। बारह साल तक वो तिल कूटते रहे।
और जब तक गुरु को उन, उनका ख्याल आया तो वो तिल कूटते कूटते इतना तल्लीन हो चुके थे, उन्होंने ईश्वर तत्व को पा लिया था। वो तिल कूटते कूटते एक महान सिद्ध बन चुके थे। तो इसमें कहानी कुछ और भी है, मैं सिर्फ इतना बताना चाह रहा हूं कि एक व्यक्ति तिल कूटते कूटते भी पा सकता है, नाचते नाचते भी पा सकता है। साथियों, मेरा कहने का, सारी बात कहने का जो प्रजलीन कौर ने प्रश्न किया और आप सभी का भी प्रश्न है, आप कुछ भी करें, जो भी करें, तल्लीनता से करें, डूब कर करें और अपने अपने स्वभाव के अनुसार पद्धति चुनें कि आपको किस पद्धति से ईश्वर प्राप्ति को, किस मार्ग को आपको अपनाना है। आप भक्ति भाव की ओर जाना चाहिए आपको कि ध्यान योग की तरफ जाना चाहिए आपको, या किसी अन्य तरीके से, भजन मार्ग से, जैसे भी किसी भी तरह से आप पा सकते हैं। जो आपके स्वभाव के लिए, जितना आपका जैसा स्वभाव होगा उससे उतना आसानी आपको हो जाएगी, अपनी मंजिल की ओर आसानी से पहुंच सकें। तो साथियों, आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करूंगा। आप सभी को बहुत बहुत प्रेम।